Hello everyone, welcome back to your channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. तो गाइस रिजल्ट आप लोग का आ चुका है। आप बहुत सारे लोगों ने अपना रिजल्ट देख भी लिया होगा, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ सेलिब्रेट भी कर चुके होंगे, खुशियों की बौछार छाई होगी। लेकिन दोस्तों जहां पे एक जगह खुशी का आलम है, हमें हमारे उन बच्चों के बारे में भी देखना है जिनको थोड़ी गम है। कुछ बच्चों का कहना है कि सर हमारा जो रिजल्ट है वो हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं आया। तो दोस्तों इसका मैं कौन सी दवा दूं आप लोग को, आगे बढ़ने से पहले मैं दवा मलहम सारी चीजें दूंगा। एक एग्जाम्पल दिखाना चाहूंगा आप लोग को, जिसको आप लोग देखिए पहले। ये देखिए, ये वैभव है और ये वैभव का रिजल्ट है और यहाँ पे पार्टी हो रही है। सुनिए, मजाक नहीं कर रहा हूँ, सुनो। यहाँ पे क्या है, इनके सारे सब्जेक्ट्स में भी 35 है और इनका जो टोटल परसेंट भी है वो 35 है। ऐसे एक और बच्चा है जिसका ओवरऑल 35% सब्जेक्ट्स में भी 35 आया है। तो क्या इसका मतलब इनके जो फैमिली में फ्रेंड्स हैं वो क्या गम में चले गए तो जस्ट पास हुआ? नहीं, हाफ ग्लास बोलते हैं ना, एम्प्टी और हाफ ग्लास फुल, वो नजरिया होता है। तो इन्होंने हाफ ग्लास फुल वाला कॉन्सेप्ट अपनाया। ये लोग खुश हैं कि अरे हमने तो कुछ अजीब, मतलब बोलते हैं ना, आ, अलग ही कर दिया हमने, हमने 35 35 हर सब्जेक्ट में लाया और परसेंट भी 35, ये खुश हैं। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मैं अपने सारे बच्चों से यही रिक्वेस्ट करूंगा, और मैंने जैसे कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था सारी चीजें, ये जो रिजल्ट है ये पूरी लाइफ नहीं डिसाइड करेगा। और दूसरी चीज, whatever be your result accept it, इसको अपने भरी बाहों के साथ एक्सेप्ट करिए इस चीज को, क्योंकि ये आपके हार्डवर्क का आउटकम है। नो डाउट ये जो होगी एक्सपेक्टेशन से कम या ज्यादा होगी, लेकिन हार्डवर्क तो आप लोग ने किया था। आप लोग 15-16 साल के बच्चे थे जिसने मेहनत किया था लाइफ में, उस मेहनत को इज्जत दीजिए, अपने रिजल्ट को एक्सेप्ट करिए। और साथ ही साथ ये ध्यान रखिए कि अगर आप अपने जो रिजल्ट है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो, ना उसको चेरिश करते हो, तो दूसरा कोई सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं करेगा और चेरिश नहीं करेगा, वो भी आपको डाउन दिखाएंगे। पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, जैसे कि आगे भी सारी चीज़ें मैं बताऊंगा जिससे कि आप लोग को थोड़ी सी मदद मिलेगी और आप लोग का इन्हांस्ड नॉलेज होगा towards your board exam result और आगे क्या करना है उससे रिलेटेड। आई होप आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे आराम मिला होगा कि खुश रहिए, एंजॉय करिए, अभी दिन बहुत सारे बाकी है, लाइफ बहुत बड़ी है। सो, अब हमारे दिमाग में आता है सर आप लोग ने तो थोड़ा शांत कर दिया, अब आगे क्या करें। आगे के लिए देखिए बच्चों, आप लोग के करंटली 11th और 12th के जो नेक्स्ट हमारे बैचेस हैं वो स्टार्ट होने वाले, मतलब बैचेस आपके कॉलेजेस की, ना कि मेरी। 11th 12th में आप लोग जाने वाले हो। अब वो आप लोग को पूरा कंसंट्रेशन 11th और 12th के एडमिशन में करना है। ये 2 साल का पीरियड होगा। अब बच्चे जनरली आधा 6 महीना गम में, आधे बच्चे अननोइंगनेस में कि क्या करना है क्या कुछ करना है पता नहीं चलता, कुछ अपनी दोस्ती यारी खोजने में रहते हैं, कुछ कॉन्सेप्ट समझने में रहते हैं और कुछ ऐसे ही मजे लेते रहते हैं। तो ये 11th 12th है, इसको सीरियस लीजिए। क्यों बोल रहा हूं? अब देखो यहाँ पे बहुत सारे मुद्दे भी आएंगे 11th 12th को लेके कि सर पहले ये तो क्लियर करिए कि हमको करना क्या है 11th 12th।
आर्ट्स लेना है, कॉमर्स लेना है, साइंस लेना है, गवर्नमेंट एग्जाम्स की करानी है, क्या करना है, हमको बिजनेस भी करना है, सर करना क्या है? देखिए सबके अलग-अलग कॉन्सेप्ट होंगे, सबका अलग-अलग बैकग्राउंड होगी, सबकी अलग-अलग थिंकिंग होगी और सबकी अलग-अलग मोटिवेशन होगी। आप ये जो स्ट्रीम है कैसे हेल्प होगा इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि आपको स्ट्रीम कैसे चुननी। आज का जो मेरा पूरा का पूरा जो मोटिव रहेगा वो रहेगा आप लोग को प्रेजेंट में लाना, आज की रियलिटी में लाना और ये अगला दो साल का आपका फ्यूचर है उसके टुवर्ड्स आपका बिल्डअप बनाना, कैसे आप आगे मूव फॉरवर्ड करेंगे। सो इसके ऊपर मैं वीडियो जरूर लाऊंगा। So what's the next step? आगे बढ़ने से पहले अब ऐसे हमको एकदम कंफ्यूज होके नहीं देखना है कि कुछ मैं बोलते हैं ना बुद्धि की दवा दे दूंगा आपको कि आपकी बुद्धि की दवा ये खा लो आपकी पूरी बुद्धि सुधर जाएगी और लक की दवा खा लो आपका ये पूरा सुधर जाएगा। और ना ही मैं आप लोग को इस तरह से पूरा स्ट्रैटेजिकली प्लान करके बताऊंगा कि आज बैठक होगी और बैठक में डिसाइड होगा कि हम कहां से युद्ध जीतेंगे। नहीं, मैं जो कोशिश करूंगा वो होगा first and foremost the most followed, the most knowledgeable person which I think India has ever got, Swami Vivekananda की thinking. Arise, awake and do not stop until the goal is reached. मुद्दा ये नहीं है कि क्या करना है, मुद्दा ये है कैसे करना है। मैं हमेशा बोलता हूं process is very important than the result. और ये मुद्दा बताने के लिए स्वामी विवेकानंद जी से इंपॉर्टेंट कोई इंसान नहीं। जो आपका मोटिवेशन था, जो 10th के लिए आप लोग बना के रखे थे, वो जो आपके हार्ट की पाल्पिटेशन होती थी, जो जुनून था, जो हमारे अंदर एक जान थी और एक जो बोलते हैं ना कि कुछ कर दिखाने का एक जज्बा था, उसको लूज नहीं होने देना है, उसको मेंटेन करना है। अब आपका गोल जो होगा वो 12th होगा। आपकी जो 11th की मिस्टेक्स थी उसको रिकॉग्नाइज करिए। क्या मिस्टेक्स थी, क्या मेरी राइटिंग थी, क्या मेरा टाइमिंग था, या मैंने कुछ लेजीनेस किया था, या मैंने रॉन्ग टाइम पे रॉन्ग स्टेप किया, ये सब सारी चीजें कैसे हमारे अधिकतर बच्चे, मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे बच्चे प्रिपरेशन स्टार्ट किए जब उनकी प्रीलिम स्टार्ट हुई, वहां से, जैसे कि किसी का दिसंबर जनवरी वहां से शुरू किए थे। मतलब क्या, ऑलमोस्ट आप लोग ने जून से लेके दिसंबर तक का टाइम लूज कर दिया था। Same will happen with the 12th। ध्यान रखिए, मैं हमेशा बोलता हूं, कोई मुझसे पूछता है sir what is reality, I always say time is the reality. Time आगे बढ़ता है, टाइम आगे जाएगा। आज मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूं, कल आप लोग 12th को मैं आप लोगों को फिर से वही वीडियो जो वन शॉट वीडियो लेके आऊंगा, फिर से वही मोमेंटम डेवलप करूंगा। लेकिन दोस्तों प्लीज समय पे अपना काबू पाओ, समय में गेम खेलो। I again want to tell you, आज से दो साल बाद 2025 में आप लोग की 12th होगी।
तो don't miss that mark now. अब वो रियलिटी है, 12th आएगा, वो एग्जाम फिर से आएगा, वो प्रेशर और ज़्यादा डेवलप होके आएगा, क्वेश्चंस और टफ होने वाले हैं। और इस बार आपके पेरेंट्स जो इस बार आप लोग को सांत्वना दे रहे हैं कि बाबू बच्चा सोना जाने दे, तेरा पहला अटेम्प्ट था, वो बाबू बच्चा सोना वाला एक्सपेक्टेशन वहां मत करना। इस बार जो आप लोग को 100 लोग सहारा दे रहे थे, गिन चुन के 5 या 6 लोग सहारा देंगे 12th में। तो प्लीज ये मेरी रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, अपने आप को मौका दीजिए, वापस से उठिए, वापस से अपने जोश को जगाइए, अपने मिस्टेक्स पे काबू पाइए, अपने हैबिट्स पे काबू पाइए, एंजॉयमेंट के साथ पढ़िए। I never say कि स्ट्रेस में आ जाइए। हमारे यहाँ पे 99% जब बोले अराइज अवेक तो टेंशन नहीं लेते कि अब कुछ करके दिखाना है, नहीं, एंजॉय करना है। जो टाइम्स आपके हाथ से जा रहे थे, जो आप लोग स्लॉट छोड़ रहे थे, जो आप वर्क की पेंडेंसी कर रहे थे, नोट्स नहीं बना रहे थे, वो सब छोड़ना है और 12th की रियलिटी को एक्सेप्ट करना है। नो, नो डाउट कि आप आर्ट्स लेंगे, कॉमर्स लेंगे, साइंस लेंगे, सारी चीजें होंगी बच्चों, अपने अपने सब्जेक्ट के हिसाब से करिएगा, लेकिन प्लीज 2 साल का समय है, इसे बर्बाद मत करिएगा। ओके, I hope आप लोग को ये अराइज अवेक का स्टेटमेंट मिल चुका होगा, इसका नॉलेज। दूसरा जो मैं बोलता हूं, you are the creator of your own destiny. तूच आहे तुझा जीवनाचा शिल्पकार, फेमस कहावत है, यहाँ पे संत गुरु महाराष्ट्र में बोलते भी हैं। अगर मैं मेहनत ना करूं, ऑनेस्टी ना रखूं अपने वर्क के साथ, अपने टाइम के साथ खिलवाड़ करूं, जिसको मैं बहुत इंपॉर्टेंट बोलता हूं, मेरा फ्यूचर जो मेरी डेस्टिनी है वही होगी। अगर मैं इन मौक़ों को, इन समय को, इन टाइम्स को अगर एनालाइज करूं और उसको अच्छे से यूटिलाइज करूं, तो मैं अपनी मुट्ठी में समय लाते जा रहा हूं और हार्ड वर्क के सहारे मैं अचीव करके दिखाऊं। तो आप कैसा शेप करना चाहते हैं? क्या ये बेबसी का आलम आप 12th में भी रखना चाहते हो? जब कोई साथ नहीं देगा, वो गम मत लेना दोस्तों, बहुत बेकार होता है। कोई सहारा देने भी नहीं आएगा, जस्ट मॉम डैड रहेंगे या एक दो गिनचुन के फ्रेंड होंगे, वो आप बच्चे नहीं कहे जाएंगे, आप टूवर्ड 17-18 की एज के होंगे। तो do your hard work now, don't repeat those mistakes. If mistakes are repeated again and again and again, that's called the habit, उसे आदत बोलते हैं। अगेन मैं हमेशा वही बोलता हूं, आप लोग बच्चे हैं, प्यारे बच्चे हैं हमारे, करिए मेहनत करिए, अपने मिस्टेक्स को एनालाइज करिए, आज से लग जाइए, अभी से लग जाइए। एक दिन भी नहीं छोड़ना है जहां पे आप मेहनत नहीं करोगे, एक दिन वो नहीं करना जहां पे आप जिसको भी फॉलो करते हो उसका पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो नहीं, एक मोमेंट वैसा नहीं छोड़ना है जब आप लोग को गिल्ट फील हो। गिल्ट फ्री मूवमेंट, ये इंडिया का नारा होना चाहिए कि गिल्ट फ्री मूवमेंट हम लोग को क्रिएट कराना है, आपको गिल्ट ना फील हो कोई भी चीज। ऐसे ही काम करना शुरू करो, अपने हार्डवर्क को चेरिश करो, जिम करना है, सॉन्ग प्ले करना है, सिंगिंग करना है, जो करना है आपकी हॉबी से करते रहो। Those are not the wrong things, वो लाइफ का पार्ट है, लाइफ का वो पार्ट है, लाइफ में फैमिली एक पार्ट है, लाइफ में दोस्त एक पार्ट है, लाइफ में पढ़ाई भी एक पार्ट है। सबको क्लब करके move towards your goal, okay. और जब ये करोगे आप लोग दोस्तों तो आप लोग को क्या मिलेगा, जो सक्सेस की सीढ़ी आप वो डेवलप करते जा रहे हैं टुवर्ड्स ये हमारा जो ये वन पड़ाव 10th से लेके ट्वेल्थ तक, अगर आप इसे सक्सेस में करते ना, कर, कन्वर्ट करना चाहते हो, मूव फॉरवर्ड, मूव फॉरवर्ड, जब तक आप लोग आगे नहीं बढ़ोगे तब तक नहीं होने वाला। सो पास्ट की रियलिटी में मत रहिए, मूव फॉरवर्ड। पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मेरा 10th का रिजल्ट आया था मैं खुद गम में बैठा था, तो मेरे 90% के नज़दीक थे। मुझे लग रहा था कि मुझे और ज़्यादा होने चाहिए। देखिए बोलते वक्त मुझे भी सांसें फूल जा रही हैं, लेकिन वो फील करता हूँ मोमेंट में। लेकिन क्या हुआ, उसके वजह से मेरा एडमिशन डिलेड हो गया। मेरा फर्स्ट लिस्ट में नाम आया था, लेकिन मैं क्या हुआ, गम में बैठा हुआ था। अगेन फिर से भागा दौड़ी किया, तो जो चीज़ को मैं, अ, समझ रहा था कि अरे ये तो, अ, ऐसे ही हो रहा है, वो चीज़ की इंपॉर्टेंस मुझे पता चल गई। मुझे इलेवेंथ में एडमिशन कैसे भी लेना, अब मेरी जंग वो हो चुकी थी। सोचिए अच्छा, तो मूव फॉरवर्ड, हर एक स्टेप को आगे फॉलो करते जाइए। कॉलेजेस वाइजली चुन, अ, चुनिए। अब कौन से कॉलेज चुने उसके लिए मैं जरूर वीडियो बनाऊं, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि सर रेगुलर वाला करें या डमी काइंड ऑफ, सो ये सब टर्म नहीं यूज़ करेंगे हम लोग, लेकिन फिर भी आप लोगों को गाइड जरूर करूंगा कि कॉलेज कैसे चुनना है। वीडियो इंपॉर्टेंट होगी दोस्तों। 10th से ट्वेल्थ तक की जर्नी आपके हिसाब से तय होगी। आज का मोमेंट यूज करिएगा, ट्वेल्थ एकदम सुंदर होगा, आपके अकॉर्डिंग होगा, you will be the champion. और जब ट्वेल्थ के रिजल्ट आएंगे सो आप मुझे ये जो हम लोग बोलते हैं ना, देखिए one two three step by step आप लोगों को करना है, सक्सेस बहुत नजदीक है, you will be a champion. और ये जो सुकून आपके चेहरे पे होगा, दैट विल बी ऑसम। मैं फिर से मिलूंगा यहीं पे, नसीब होगी कि हम लोग वापस से मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। और मैं चाहूंगा कि आप लोग ऐसे ही हाथ फैलाएं, बाहें फैलाएं, अपने सक्सेस को एंगल्फ करें। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर आई होगी तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, उन्हें भी मोटिवेट करिएगा। और फिर से स्वामी विवेकानंद की जो हमारी थियरीज हैं वो time and time after time after time proven है, फॉलो करिए। तू चाहे तुझा जीवनाचा शिल्पकार, पढ़ना शुरू कर दो, रॉक ऑन दोस्तों, गेयर अप कर लो सक्सेस के टूवर्ड्स। बाय दोस्तों, have a great and nice day. Sayonara, लेकिन वादे के साथ जरूर मिलेंगे दोबारा बच्चों। बाय।